सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक न्यू वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं bbose Pending Result जो आपका जनवरी में हुआ था उसके बारे में। तो जैसा कि आप सभी को पता होगा कि जो उसमें से कुछ बच्चों का रिजल्ट पेंडिंग हुआ था, ठीक है, और कुछ लोगों का मतलब रिजल्ट ठीक ठाक आया था, अच्छा आया था, बहुत अच्छा आया था।
एग्जाम हुआ था जनवरी,
तो जिनका पेंडिंग है वो लोग अब क्या करेंगे, और जिनका अभी तक पेंडिंग मतलब उम्मीद है कि मेरा रिजल्ट जो है वो पेंडिंग कुछ ग्रामेटिकली मिस्टेक से हुआ था, तो उन लोगों को क्या करना है। देखो, जिनका रिजल्ट पेंडिंग अभी भी है वो लोग एक दो दिन आप चेक कीजिए, ठीक है। अगर एक दो दिन में आपका रिजल्ट आपको ऑनलाइन वेबसाइट के ऊपर जाकर आपको एक दो दिन के अंदर जो है वो रिजल्ट पेंडिंग सॉल्यूशन पेंडिंग मतलब ख़त्म नहीं होता है, आप ऑनलाइन जाके वेबसाइट के ऊपर चेक करते रहिए।
अगर करके चेक कर
अगर आपका वहाँ पे रिजल्ट एक दो दिन के अंदर आ जाता है तब तो मतलब बहुत अच्छी बात है, और अगर एक दो दिन के अंदर आपका रिजल्ट पेंडिंग नहीं आता है तो फिर जो अगले सेशन bbose को होने वाले हैं आप उसका फॉर्म फिल कर दीजिए। मैं ये बात इसलिए बोल रहा हूँ कि अगर आप फॉर्म फिल नहीं कीजिएगा आपका रिजल्ट पेंडिंग आ, का सॉल्यूशन भी नहीं होगा, फिर से आपका जो वहाँ पे पेंडिंग शो होगा या फिर कुछ भी सकता है, ठीक है ना।
सो हो फेल वगैरह
तो इस कारण फिर आपका इधर का भी डेट निकाला जाएगा और आपको फिर एक साल बर्बाद हो जाएगा। तो मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि आप जो आने वाले सेशन है bbose के एग्ज़ाम का, आप उसका जो रिजल्ट है, सॉरी जो एग्ज़ाम होने वाले हैं, आप उसका फॉर्म फिल कर दीजिए। इसका फ़ी भी मतलब ज़्यादा कुछ नहीं लगेगा। अगर आपका करियर का सवाल है तो आप इसको एक बार इस पर गौर ज़रूर कीजिएगा, और मेरे हिसाब से तो आपको इसका फॉर्म फिल कर ही देना चाहिए। दूसरा चीज़ यहाँ पे कि जो दिसंबर का एग्ज़ाम हुआ था उसका Marksheet वगैरह कब तक आएगा, तो देखो Marksheet वगैरह के लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो इससे पहले वाला वीडियो बनाया था, तो आप वो वीडियो एक बार जा करके ज़रूर चेक कीजिएगा। बट मैं इस वीडियो में भी आपको बता दे रहा हूँ कि जो Marksheet है वो पंद्रह से बीस अप्रैल के बीच में आ जाएगा, इससे ज़्यादा टाइम बिल्कुल भी नहीं लेगा। और रहा बात कि एग्ज़ाम का जो एडमिशन फॉर्म है वो कब तक आने वाला है, ठीक है, तो इस पर हम आने वाले एक सेपरेट वीडियो बना रहे हैं कि उस पर फॉर्म फिल आपको कैसे करना है और कौन कौन सा आपको डॉक्यूमेंट्स चाहिए, ठीक है, और फॉर्म आप कहाँ से फिल कर सकते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो आप लोग ज़रूर देखिएगा। तब तक के लिए अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और अगर आप जून के एग्ज़ाम देने वाले हैं तो उससे रिलेटेड मैंने एक bbose से रिलेटेड प्लेलिस्ट ही बनाया है, ठीक है, तो आप वो प्लेलिस्ट एक बार जा कर के ज़रूर देखिएगा, वो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। प्लेलिस्ट में मैंने सारा कौन से गाइड पढ़ने चाहिए और कहाँ से आपको कैसे चेक कीजिएगा कि मेरा स्टडी सेंटर कहाँ है, एवरीथिंग मैंने सारा कुछ उसमें कवर किया है।
आपको कौन कुछ क्लियर किया।
ओके, तो मेन पॉइंट था आज हमारा पेंडिंग रिजल्ट वालों का। तो देखो भाई, अगर आपको लगता है कि मेरा रिजल्ट जो है वो सोल्व हो जाएगा एक दो दिन के अंदर, तब तो बहुत अच्छा है, वेल एंड गुड। और अगर आपको लगता है कि मेरा रिजल्ट जो है वो सोल्व नहीं हो पाएगा तो आपको अगले सेशन का फॉर्म फिल कर ही देना में बहुत बड़ा मतलब आप बोल सकते हो कि आ, समझदारी है। ओके, तो इस वीडियो को हम लोग यहीं पर ख़त्म करते हैं। अगर इससे रिलेटेड कोई भी क्यूरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिएगा, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई दूंगा। Thanks and have a nice day.